नमस्कार फ्रेंड्स, मैं सुनीता आप सबका स्वागत करती हूँ मेरे SHAHI PHODNI किचन में। आज मैं आपको दिखा रही हूँ बाजरे की रोटी। ठंड के दिनों में बाजरे की रोटी खाई जाती है। बाजरा हमारे शरीर को गर्म रखता है। अब आ रहा है भोगी, तो भोगी के लिए हम बनाते हैं बाजरे की रोटी। महाराष्ट्र में सबके घरों में बनता है बाजरे की रोटी, खास करके भोगी के दिनों के लिए। ये रोटी जब हम हाथ से बनाते हैं वो टूट जाती है, उसके कॉर्नर जो है वो फट जाते हैं। तो आज मैं आपको दिखा रही हूँ बेल के कैसे बनाते हैं बाजरे की रोटी। बहुत आसान तरीका है, आप जरूर बनाकर देखिए, 100% आपको इसका रिजल्ट मिलेगा। तो आइए रेसिपी को शुरुआत करते हैं। रेसिपी को शुरुआत करने से पहले मैं आप सबको एक रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ, जिन लोगों ने मेरा चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और साथ में बेल आइकॉन जरूर दबाइए।
एक बर्तन रखिए, बर्तन में डालिए एक गिलास पानी, मीडियम आंच में रखिए। इसमें मैंने डाला थोड़ा सा नमक, बहुत थोड़ा सा तेल इसमें डालना है। जब पानी उबलने लगेगा तब हमें इसमें डालने हैं दो कटोरी बाजरे का आटा। मैं दो कटोरी बाजरे का आटा और एक छोटा कटोरी गेहूं का आटा इसमें डाल रही हूँ। एक गिलास मैंने पानी डाला था, दो कटोरी बाजरे का आटा डाला है, थोड़ा सा नमक, थोड़ा सा तेल और एकदम छोटी कटोरी से गेहूं का आटा मैंने इसमें डाला है। मिक्स करके इसे ढक के रख देते हैं दो चार मिनट के लिए। गैस मैंने ऑफ कर दिया है। इसको अच्छे से मिक्स करके मैं इसको ढक के रखूँगी एक दो चार मिनट के लिए। दो चार मिनट इसे इसी तरह से छोड़ देना है। अब हम इसे निकाल लेते हैं एक बड़े थाली में या परात में। इसे निकाल के इसे अच्छे से मिक्स करना है। थोड़ा सा ठंडा पानी भी साथ में रखिए, नॉर्मल टेम्परेचर वाला, रूम टेम्परेचर वाला पानी भी हमें साथ में रखना है। और इसे हाथ में थोड़ा सा ठंडा पानी लगा लगा कर अच्छे से गूंदना है। कम से कम इसे पाँच से सात मिनट अच्छे से गूंदना है। जब भी हम ज्वार की रोटी या बाजरे की रोटी बनाते हैं तो इसे अच्छे से गूंदना बहुत ज़रूरी होता है। अच्छे से गूंदने से ये थोड़ा सा चिकना हो जाता है और तभी हमारी रोटी फटती नहीं है। आज हम बनाने वाले हैं बेल के रोटी, इसीलिए हमने थोड़ा सा इसमें गेहूं का आटा और थोड़ा सा तेल डाला है ताकि रोटी हमारी फटेगी नहीं। इस तरह से आप आटा गूंद के रेडी करके रखिए। हम इसे बेलना शुरू कर देते हैं। एक साइड में मैंने तवा गरम करने रखा है, लो फ्लेम में मैंने तवा रखा है। बाजरे के आटे का एक लोया लीजिए, एक बड़ा सा लोई लेना है गोला, उसे हाथ से इस तरह से प्लेन कर दीजिए, राउंड थोड़ा सा चपटा करना है। फिर नीचे बहुत सारा बाजरे का सूखा आटा डालना है। बेलन को भी थोड़ा सा सूखा आटा डाल देते, तो हल्का सा हाथ से थपथपा के हल्के हाथ से इसे बेलना शुरू कर दीजिए। बहुत ज़्यादा जोर लगाना नहीं है, बहुत बहुत हल्के हाथ से इसे बेलना है। महाराष्ट्र में इसके ऊपर तिल लगाया जाता है, जो सफ़ेद तिल होता है वो लगाया जाता है। खास करके भोगी के लिए जो रोटी बनता है उस पे तिल लगता ही है। आप अगर तिल लगाना चाहते हो तो तिल लगाइए, वरना तिल नहीं लगेगा तो भी चलेगा, पर महाराष्ट्र में भोगी के दिन तिल लगता ही है। रोटी बेल के रेडी हो गई है।
जो हम तिल लगाए हैं वो पार्ट हमें नीचे करना है और आटे वाला पार्ट ऊपर करना है। दोनों हाथ से रोटी उठाइए, हल्के हाथ से तवे पे डाल दीजिए और इमीडिएट इसे पानी लगाना है। हल्के हाथ से पानी लगाइए या तो आप कपड़े से भी पानी लगा सकते हो, पर एक ध्यान रखिए पानी को पूरा सुखाना नहीं है। पानी लगाते ही एक पाँच दस सेकंड में इसे पलट दीजिए। Gas medium to high flame में रखिए। पलटने के बाद इसे पकने देते हैं, कम से कम एक आध मिनट तो इसे पकने देते हैं। जब ये पका कि नहीं चेक करने के लिए आप रोटी हल्के से साइड से उठाकर देखिए, अगर ये आसानी से निकल रही है रोटी तभी आप इसे पलट दीजिए। इस तरह से आपको उलट पलट के दो तीन बार इसे सेक लेना है रोटी अच्छे से। आप इस तरह से बनाकर देखिए, रोटी बहुत ही मुलायम रोटी बनती है, एकदम सॉफ्ट रोटी बनती है और फटती तो बिल्कुल नहीं है। कोई भी इसे आसानी से बना सकता है। महाराष्ट्र में जो रोटी बनती है वो हाथ से थपथपा कर बनाते हैं और बहुत बड़ी बड़ी रोटी बनती है। ये मेरी मीडियम साइज़ की रोटी मैंने बनाया है। अगर आपको चाहिए तो थोड़ा सा बड़ा और थोड़ा सा छोटा भी आप इसे बना सकते हो। दोनों तरफ से अच्छे से सेक के इसे निकाल दीजिए। ये मेरी रोटी रेडी हो गई है, मैं इसे निकालती हूँ। इसी तरह से आप सारी रोटी बनाइए। Bajre ki Roti खाई जाती है सब्जी, दाल, दही के साथ में, खास करके गुड़ और घी का साथ में Bajre ki Roti बहुत अच्छी लगती है। बनाकर ज़रूर देखिए और अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है आपके फ्रेंड्स रिलेटिव्स के साथ मेरी रेसिपी शेयर कीजिए। मेरी रेसिपी देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।